है वालो दोस्तो मेरे नाम है अजर दोस्तो आज यहां पर अध्र मिट्टी होती है डों पर अंदर लिए रखी जो कि ए प्रिप телефон के वा है यह शह फोन चुकी है धूर पीछ दोस्तों आगे मिस नहीं आगे से अन्सिकल मिट्टी है पious हमारे ःताई अध्र zoleo किया जाए तो उसी में उसी के बारे में मैं आप इसको आपके बताऊंगा कि दोस्तों आपको करना क्या है और दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको यही बिता दू कि रीजन क्या होता है अंदर धूल मट्टी जाने का तो सोचते हैं दोस्तों कि इसमें मट्टी आकरी आती कहा स्वास हैं डेल लंस लेंस से मट्टी दिख्या Hence सकती नहीं कहीं से भी कोई दिक्क्त नहीं होती लेकिन होती है साई है जो साइड हैं डिश्य टीक के क और रह थे हैं यह इसकी दूल मति उन्डर पहुंच जाती है तो दोस्तों दूल वेकिन हमारा जिर्फोन जितना पुराना होगा तो जितनी भी भूल मट्टी होगे संब उस आंदर पहुच जाती IF तो जाए-धडर तो यह रीजन मट्टी जाने का वो फोन को खुलने के काशव होता है कि दोस्तों कभी फोन आपको खुला हो तोGS कहीं पर गैप आरहा होगा तो वो स्केप के चक्करे में धूल अंदर चली जाती है और वो पीछे की साड़ आ जाती है ठीक है तो अगर आप आईफोन यूजर हो तो आपको बहुत दिक्कत होगी इसको साफ करने में या आप नहीं कर पाऊगे या आपको किसी मुबाइल सॉप के पर ले जाके ही इसको स प्रेशन हो तो आपको पता है होगा बाकी मैं आपको समझा रहा हूं तो इसके लिए दोस्तों आपको फोन खोलना होगा ठीक है तो आपको phone खोलने के लिए तो iPhone के जो अंदर देखना पड़ाइगे मती आखिष塗 होये है और क्यों आइता किशे हाई है किश in्सके लिए औ दाने कहने में कने दोस्तो में तो बहुत से फोन में हमाइन आ देखा होगा कि मत्षूल उसका आछाए है आपके साथ हुआ समय क के एंड़ियु संक गिस्ते सब्सक्राइं का रा लाया है कि तो यह तो मैं आपको दिखारता हम पहले इसके phone की डिस्प्ले को तार लेता हुँ ठीक है तो इस तरह से दोस्तो के थोल जाती है क्वं कि phone में प्रिक हा da थासटी ने जाता है यह बार फोन की display चेंज हो जाती है कुछ बेपार काम हवा होता है तो तो वो पहले जैसे फीटिंग होती है कंपनी वाली वो नहीं मिलती है, इस कारण हमारे फॉन के अंदर धूल मट्टी चली जाती है। और दोस्तों दूल मट्टी ऐसे नहीं जाती क्योंकि अगर आप किसी वैसे एरिये में हो जहां पर जहां मट्टी जादा हो जहां किसी दुकान पर हो कहीं पर जिगा हो जहां मट्टी जादा हो तो उस जगे के असाफ से फोन के अंदर मट्टी जाने के जादा चांसे होते हैं अगर आप घर में हो या किसी अवैस में हो वस ऑफिस जाना आना हो तो उस अपे और फॉन में मट्टी जाना जल्दी नहीं होता तो देखें कितनी सारी दूल मट्टी यह ही कारान है फोन के हैं मोद कुक्त पहुचना इपने दोस्तों इतनी सारी मट्टी अगर आग्या सकती है तो उसे चक कर तो यह देहें गये यहां पर काफी suck होई यहां पर काफी में दोल है तो framework को फोनी अधिया लगा सकते हैं दोस्तों तो यह गैसे दहुंब चली ही है ओके देखते हैं ठीक है दोस्तों तो यह काफी सारी इसमें धूल गई हुए तो चलिए तो अब हम इसकी जो है कि पहले सर्विस करेंगे पहले इतनी भी धूल है यह सब साप करेंगे एकदम इसको बिल्कुल क्लीन क्वाल्टी में कर देंगे ताकि यह फोन इंद शाफ स देखते हैं कि साफ करते हूं तो यह केमरे की ऊपर के सीट है कैदो इस तरह से आपको निकाल देना है कैमरे में दोस्तों काफी धूल जो एक गई हुई है कैमरा चांसे ज्यादा है कि कैमरा भी इस कंडिशन में खराब हो जाते हैं लेकिन लाल कैमरा तो ठीक चलना था ऐसे की बात नहीं है बार देखिए धूल मट्टी काफी है इसको अपर तो यह भी हम देख लेंगे काफी मट्टी गई हुई है सबसे पहले दोस्तों हम इसको क्लीन करेंगे देखिए कुछ इस फोन में आयो हिए यह कहां से यह साय जो यह यूजर है आईफोन जिसका है वह सायए उस अरिया में हो जहाँ ज्यादा धूल मट्टी होती है जो जहाँ दूल म्स हो या कि घर हो उस जितनी भी धूल मट्टी दोस्तों निकाल लीनी है कि दोस्तों धूल मट्टी से क्या होता है ज़रूरी नहीं कि दिक्कत नहीं आएगी कभी ऐसा हो सब्सक्राइब कि फॉन में किसी जगे पर अगर जम जाए मट्टी तो वह हिस्सा काम करना हमारा बन कर देता है है तो इसलिए हमको पूरा फोन जोई कि अच्छे से कर देना है अगर हम एक सोटेंगे इसको ऐसे हम अगरा शोचे कि लेंस साप करना है लेंस को छोड़ देते हैं इसा मत करीये पूरा फूरा फोन अच्छे से क्लीन कर दो ताकि आगी आए जाकर दिक्कत इसमें होगी नहीं को हलकेल के हाथों से सारे पर उसको माल लेना है कि देखिए सारी धूल मट्टी आपको निकाल लेनी है यही कारण होता है पीछे मट्टी जाने का फॉन के अंदर की डिस्प्ले अगर फॉन खुला हो फिक्टि ना प्रपर बेठी है लेकर आप घर में में हो और ओफिस में हो तो उस कंडिशन में अगर फिटिंग ना हो तो कोई दिक्कत निया अपनी मट्टी जाएगे ने लेकर आप एसे एरिये में हुजाए दूल मठी ज्यादा है रेत वारा एरिया है वहां कुछ आपान छाद से ही फोन मंठी जानेकेicia उगे तो यही तरीका होता यही कारा में दोस्तो इसको साप करने का और इसमे दूल मट्टी जानेगा तो सब्सक्राव अच्छे से क्लीन करनें के बार में तो अच्छा रहेगा किया तो देखिए कुछ इस तरह से था पहले इस तरह दिखाई तरह था और अब यह इस तरह से हो चुका है ठीक है तो अब देखिए बिल्कुल ही हमने irosasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasas यह जमता नहीं है इसलिए है इसे साफ कर देते हैं यह जोए कि दो तो कि अच्छा होता है यह पर फट रपर से उड़ जाता है तो देखी सुख गया तो इसे सारी दश्ट होती है वो निकल गई है तो आप इस तरह से आपको फोरे ही फॉन के बोड को बिल्कुल अच्छे सब्सक्राइब करने में सब्सक्राइब तो आप मुडील ऌपَणार चैंस काम होते थाइजा है कि दोस्तों मुबारा जाएगा उक्यात क्लाइब तो इस तरह से मैंने सारा का सारा बोड जो है कि क्लीन कर दिया है अब आगे चलते हैं तो इसके कपड़े से आपको इसका तो लेना है इस तरह से आपको किसी लेन्स को लेना है इसको घिजदेना है अगए साप कपड़ा दोस्तों होना है इस तरह से आपको साप कर लेना है तो आप दे सकते हो दोस्तों बिल्कुल ही अब इतली लेकर गया था अब यह ग्याय तो अब यह विल्कुल साफ है ठीक है अगर दोस्तों खूला यह तो सारी फॉन को सब्सक्राइब अच्छ सब्सक्राइब कर लेते हैं कर बैस से जान एक चीजा लान रखना अब साफ करते हो दो आगे लेंस होता है उस कैमरा नी तो फौन बिल्कुल गिन के पास मारना है वरना कैमरा यह फ्लर हीघागा कोसेश करिए जितना हो सब्सक्केश कामरे को लेंज पर कुछ मट प्रच ओने सब्सक्राबalog foi डूर दूर से हमां, पूर भी साप करना है जीतना था मैंने साप कर दिया कि ताकि कामर को यह जी ज़्यार चलीये मैं इसको भी लगा दूआ हम इस तरह से हमने इसको भी साप कर लिया दोस्तों प्रोपर बिल्कुल ओक्य है चली अब उसको फिट कर देते हैं वीसटोर दूस्तों तो यह सलुसन है इसका जो चेमरे में गृफं में दून गणाती है तो यही कारण होता है दून मत्ती आner का और बाटी तो छाय का ओ настоящ हॉत किया जाया बफो इस तरह से के फौन को कोई कोई साई फोन दोस्तों इस तरह से ही उसको साफ कर सकते हो बड़ा इजी है आसान तरीका है कोई भी जनजट बाजी नहीं है अगर आप दोस्तों यूजर हो तो मोबैल सब्सक्राइब चली जाओ अगर आप टेक्निशन हो तो आप तो अपने साफ से आप करें लोगे ना तो पर दिक्कट नहीं आए आपको ओके वो तो इस तरह से आपको यह चीज आपको कर दी है तो मैंने इसको फूरा फॉन कर दिया है और बिल्कुल ही साफ नई कंडिशन में कर दिया है कहीं से कोई मटी नहीं है बजे कि हां देखिए यहां से पीछे से कोई भी अब्दूल कर तरह नहीं है कोई बता बने पाएगा कि फॉन में कोई धूलती क्या था कुछ भी निया दूस्तों बिल्कुल ही साफ क्लियर हो गया है इससे फोटो भी साफ आएगी और कस्टमर को इतना कोई डाउट भी नहीं वर उसको अच्छा लेगा वो यूज कर सकता है जो चलिए आ तो इस तरह से हमने इस फॉन को जो है की साप किया है आपने देखा दोस्तों कितने सारी इसमें धूल मट्टी जो है कि इसमें जमी हुई थी और अब जो है कि हमने इसे बिल्कुल ही क्लीन कर दिया है ओके कर सकता है तो तोस्तों अब मैंने फुरा फंट टारिया थिक है उसको बन कर देता हूं आप मैंने तुमेसे सही पूरों की है क्लीन किया और सांप कि या तो मैंने को उसके कारण बता दिया औरício समस्नला नोlet केहा prostu तicing करना है कि मेरे हाथ खुलावा फॉन है इसलिए ओके दन तो चलिए अब इसको दिक्स कर देते हैं फॉन को करके कि दोस्तों मैंने इसको आज से फिक्स कर लिया तो देखा दोस्तों कुछ भी ज्यादा बड़ा काम ने था अपने ईज़ी तरीके से हमने इस फॉन को जो एक ही साफ कलियर कर दिया तो दोस्तों इसी वीडियो मेंने आप यही बताया है कि धुल जाता है कैसे जाता है कहां से तड़ियों में बताय। तो तो यूट पीडिये में रहते हैं तो तो इस तरीके से बीडे में किस अचरव करना है किसे..! ओगे आप को सब्सक्राइब कर सकते हैं Savage आप इन फोन आपको पस्राइब कीजिये ओक पैंक क्यों